मेरा नाम है प्रमोट कराई और प्रान के काजि करता हूँ यह रामनगर गाओं है बोध गया प्रखन के और यहां पर किसान के खेत में सहावागी धान का यहां पर कुछ रिशर्च किया जा रहा है जो स्रीविधिक से सहावागी धान का और जनरल विधिक से सहावागी धान का जो किसान इस तरीका से खेत करें दनी साववा गया है और दानी तरफ आपको जनरल वीधि थे सववा गया है तो देखिए दोनों प्लोट में और देखिए शीरी वीधि में इसका क्या है इसमें बारो दिन का स्रीव एक बिचुडा रुपाई के आ घिया है और इसमें 25 दिन का जब किसान के तरीका है ती देखने का चीज है जो एक स्रीविधी का एक धान से आपको एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दोस एगारो बारो तेरो चोड़ो पंदेरो सोलो सतर एक धान से सतर बाल निकला तो इस स्रीविधी कर दो तरीका है आपका जनरल विद्धी से किया है इसमें 25 दिन का दो तीन भी चाड़ा रुपाई के आगया है लेकिन दो तीन चार पांच छे साथ आठ आठ लगभाग आठ दरस कला निकला है तिन चार से इसमें एक से निकला है आपको 15 से 20 कल तो यही समझने का चीज है हम इसमें इतना पानी अधिया है इसमें इतना घ्लक यह बराबर मात्रा में ए ऋपाण हम मेहनाथ और खर्ठ लगाथ सेम लगा तो है भी आभी देखने का चीज़ें घड़ा फसल है इसका बाली आफको जो है आपको लंबा है इसका बाली बहुत छोटा है ये एक बाली में देखिए इसमें देखने का चीज है ये स्री विधी का एक बाली है और ये आपको स्वाभागी धान का जनरल विधी का एक बाली है जो बाया हात में है ये स्री विधी का एक बाली है और डाइन हात में है तो ये जनरल का आपको एक बाली है तो देखने का ची इस चीज को और इसको देखने का चीज है जिए हमको जो सारा मेहनत भी होतने हैं लागत भी अतना है और हमको उत्पादन ज्यादा हो रहा है हम क्यों नहीं स्रीविदी से खितिक करें नाम है बविता देवी घरसत घरवा पढ़ता है पंचाइच सक्वारा पर्खंड बोध गया जिल्ला गया थमकिसान नाम सुनीता कुमारी गाँ खटका चक नगर परखंड पढ़ता है और जिल्ला गया कि रहने वाली हूं और मैं एक टीशान हूं सीरीविदी से खिति करकें कर नाम देदय यागला, या जदी, आयलीओ, बिरू हाँ आज हम इंसे जारट फट चल्ड़ा, आजे बरूब काटिंग कर वेगा है, आज लुट क्रोब काटिंग कर वे, जाला यहाँ कार हुट कर दो चलिये देखिये, यही खेत है, शीरिविधी का इही हला दढ आप थी करी चर्थे में क्रॉप कॉटिंग करें अऒम दिदे। इसको 10 दिन के बिचडा कर रुपाई किये थे? यह mau PAःता लगाया था और यहाग थे पावधादा नंग पॉद्न पावधा लगाया थे उसमें कालि कन्ना फो था एक ऩार्स आ只लो खाये हुआ त्हल इसमें इसमें जिन्र्मलज przyण बादा दी जन्रल भाली बादा लगWhat मेजेए दिसका कंनी कितना मजबूत हा और बाली कितना लंबा लंबा एक दढ़ाम जो हैं जादा दाना आ इसमें होता है देखेंट प Sell देखें अबहना कितना सुदर है दम पुरा घ्ठान से धाना है पुरा गहना फॉर्दा साध करना चाहिए देखिए इसको कितना छोटा छोटा बाली हुआ है और कितना छेहर दान है और कुछ तो मतलब कि अभी जो कच्छा है तो खाकरी ही हो जागा दिदी तो हम लोग किसान मार खा जाएंगे जब तैयार हो जाता है, जब तैयार हो जाता है, उसको क्रोब कटिंग करते हैं, तो उसको इंची टेप से नाब करके और जितना फसल लगा हुआ रहता है, उसको पाँच जगह से काट्ते हैं, और समान बिधी और सीरी बिधी का तूलना करते हैं कि किस में अधिक फसल हुआ है जब हम लोग क्रॉप कटिंग करते हैं तो खेद पर इंची टेप लेकर के जाते हैं आरी से एक मीटर अंदर हेल के चारो कोना पर से पचपच पौधा काटते हैं किस जगह पर किस तरह का फसल हुआ है यानि कोई कोई साइड में कमजोर होता है कोई साड में ज्यादा फसल होता है पर इसलिए हम लोग बराबरी के लिए प fire करकर के औपीटाई करके उसको माक्ते हैं बराबरी पाँच जगह से काटके और बराबरी करकेår करके नाजञ enc tapके देखते हैं कि कौन व 알았어 केतना जादे हुआ कि जेनरल बीधी वाला जादा हुआ है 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 कि जेनरल बीधी वाला जादा हुआ ह अब चलीए हम खेत में अपको बताते हैं कैसे क्रोप कटिंग करें गारे एक मीटर लंब गलते हैं जब ऑर एक मीटर चाड़ा लेते हैं यत, यक मितर शवला ले लिए हैं। अजो कटाई करते हैं। इसी तरह से पांच जगह से लेते हैं, चार जगह कोना पर से और एक पीच का खेत में से। अर सारा पाओध को कटाई करके पिटाई करते हैं। सारा पाउधा काटको अफिन पिताय करते हैं ना पाउचों के अलग अलग वजन करते हैं और पाउचों के अलग अलग वजन करते हैं हम तुझे एंगरल विधी ने काटते हैं जिदी ता हम ऐसे नए वजन करते हैं जदी, हम लोग इसलिए बाजन करते हैं, कि पाँच जगास लेते हैं, कि कहीं पौधा मजबूत होता है, और कहीं पौधा मजबूत होता है, तो कहींतो होता है, यही कौरомина से धिती, जजगे हैं। कहीं कमजोर पौधा भी ले ले लिए कहीं मजबूत भी और पांचों के पांच जगा तो लेंगे तब फिर उसको पता चल जाता है कि एक कठ्था में कितना हुआ और जेनरल विधी से भी इस तरह करना चाहिए हम लोग तो जेनरल विधी से कटाई करके उसको नापते नहीं य जेनरल विधी से तो हम भी ओसी घर में खर्याने से खर्याने से खर्याने लगाते हैं और फीट के घर में धर्गते हैं नहीं तो पता नहीं चलता है कि कई से कठ्था हुआ और इसे तो पता कर लेते हैं हम लोग ना की कठ्था में कितना धान हुआ है हाँ इसलिए हम लोग नपाई करके ही क्रॉप कर लिते हैं जदी अब हम इसको काट के आपको दिखाते हैं आप लेना नाप लेना है तब पिर काटना है कर देखे दी एक मीटर लंबा एक मीटर चौडा नाप करके हम काट लिये हैं इसी परकार से हम खेत के चारो कोने पर से और एक बीच से पांच मीटर कटाई करें चारो कोना पर से एक मीटर लंबा और एक मीटर चौडा चार जगा से कोना तरफ से लेंगे और एक बीच से लेंगे चार कोना तरफ से लेंगे और एक जगा बीच से लेंगे इसको अलग अलग रखेंगे दिदी अब पाँचो के अलग अलग पिटाई करेंगे इसको अलग अलग रखेंगे दिदी अब पाँचो के अलग पिटाई करेंगे इसलिए दिदी कि पोधा जो है न से खेत में समान रूप से नहीं रहता है एक तरप को पोधा कम जोर रहता है कहीं का कहीं का मजबूत पौधा राता है तो ऐसे पांच भाग से हम लोग इसलिए लेते हैं कि पूरे थेत का अथि मिल जाता है दोरा कि अबर्ण भाग से जाता है युँ झाया है आड़ा पांच 129 लोग अड़ी दोरा कर दोरा है नहीं कि अड़़्का लीडि़ा युदें लेवगां कि इसलिए ड्रूप्सेनी लेग टोरा उंड़ा युष्टा युदें मिल युदेंग्ट गलिए कि हम लाग से लाग से नह देखिए दिदी जो हम धान काटे हैं उसको जड़ाई करके यही हमको पास धान है यह 900 ग्राम है यह 800 ग्राम है यह 800 ग्राम है यह 900 ग्राम है यह 1 केजी है कि अदेखिए सारा मिला करके साधे 4 केजी ढूरा है साधे 4 केजी हाँ साधे 4 केजी इसको से हम आसानी से निकाल ले सकते हैं कि हमको कठा में कीतना हुआ है अच्छा है दिदी कि देखिए वहां तो हम लोग सोभाई के बारे में देखे हैं यहां भी इस पुलोट में भी हम लोग देखिए अलग-अलब किस्म का हम लोग पांच तरह का किस्म का यहां पे सिरी विधी तरीका से रुपाई किये हैं सब आपको गया के क्लाईमेट के हिसाब से सब हलके धान है सब कम दिन वळा धान है लेकिन उसके हिसाब से भी देखतो है जिए कोन यहां पर बढ़ हैं हम लोग को रेजाल्ट कर रहा है किसान के लिए यहां के क्लाईमेट में कौन सुटबिल है तो आलग-अलग पांच लेकिन इसको हम लोग को समझना है जिसका सब हलके धान है इसमें से कोन बढ़ यह कर रहा है तो यहीं का मक्सद है यह एक घरटिस है गंगा लाल गंगा लाल एक मनसुरी टाइप का वराइटिस है देखें यह सुखार के स्थितिति में इस साल फिर भी यहां देखें बाली इसका बहुत बढ़िया है और इसमें दना भी बहुत बढ़िया है एक बाली का देखें इसमें आपको बहुत बढ़िया लग रहा है देखें इसमें खकरी बहुत काम है देखें जो इस पलोट में खड़े हैं यह सहबागी धान यह किसान के इसमर पहला बार इसको रुपा ता है देखे आपको सबसेलंबा हैं और इसका दना भी आपको बहुत मुएं यहां घाले हैं यह पाना मनसुरी आपको थाधा तक भी करते हैं जीए पुलोट अभी हरा है और इसका बावी अभी निकला है अभी दाना पूरा भड़ना नहीं है उपर नीचे तक लेकिन ये भी आपको सुखाड की स्थिति में आपको बढ़िया धान है लेकिन सहबा की गंगालाल से थोड़ा सा पीछे है इसलिए इसमें पानी थोड़ा से एक दूपानी ज़दा लगता है तो इस प्लोट में जहां हम लोग खड़े प्रभात है प्रभात ये हल कौम दिन का धान है हलका भराइटी से लेकिन इसको देखते हुए आपको देखिए इसका बाली तो ठीक है जे बाली का इसका जो और भी हम लोग धान देखे गंगालाल पाना बा सावागी उसके उपेच्छा में इसका बाली छोटा है